अब बहुत हुआ, हारिस रऊफ को तो 9 मई के वाक़े में गिरफ्तार कर लेना चाहिए, लाहौर कलंदर के फैंस का दावा। लाहौर कलंदर वालों को कितना फायदा हो रहा है, लाहौर कलंदर के आईफोन भी बच रहे हैं और कलंदर सिटी के प्लॉट्स भी। अब लाहौर कलंदर को सिर्फ हाई कोर्ट ही जितवा सकती है। लाहौर कलंदर के खिलाफ दूसरी टीम वाले हर बार दो प्रॉपर स्पिनर को खिला रही है, लेकिन ये चाह कर भी नहीं खिला सकते लाहौर कलंदर वाले।
हमारा जो बिग हिटर हमें मिल गया सऊद शकील, वो मैं <laughs> 5 फुट 6 इंच उसकी हाइट है, इतने इतने उसके बाजू, इतनी इतनी टांगे हैं।
What about this young blood? Just remember the name Khawaja Nafay.
मैंने उसके लीडर के हवाले से सिर्फ भगोड़े का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, इतनी बदज़बानी मैं तसव्वुर नहीं कर सकता हूँ। और उसको रोकने के लिए या मजीद हरसा सराई से रोकने के लिए मैंने जो है उनकी तरफ पहले हाथ बढ़ाया।
और आप फिर उसके बाद प्रोग्राम जारी रहा या ख़त्म हो गया?
नहीं, प्रोग्राम किधर जारी रहा, प्रोग्राम तो बढ़ गया।
लाहौर को छोड़ने की हिम्मत है? नहीं तो। लाहौर के बिन, लाहौर की याद के बिन जिए जाने की हिम्मत है? नहीं तो।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लाहौर कलंदर हार तो रही है लेकिन इसकी इज्जत भी उतारी जा रही है मीडिया पर बैठकर। शाहीन शाह अफरीदी का इतना बड़ा स्टेटमेंट आया है, उससे पता लग रहा है कि लाहौर कलंदर कितना वीक माइंड लेकर चल रही है इस टूर्नामेंट में। शाहीन शाह अफरीदी ने कहा, हमें राशिद खान की बहुत कमी महसूस हो रही है, मिडल ऑर्डर में हम विकेटें नहीं ले पा रहे। शाहीन शाह अफरीदी को ये बात करते हुए शर्म भी ना आई। शाहीन शाह अफरीदी से जस्ट ये पूछा गया था सवाल में कि आप किस पर ब्लेम डालेंगे, बैटिंग पर, बॉलिंग पर या फिर फील्डिंग पर। शाहीन शाह अफरीदी का कहना था कि मैं किसी को भी ब्लेम नहीं दूंगा। उसने पहले तो बात की फील्डिंग की कि फील्डिंग हमारी बहुत ही वीक है। दूसरी बात उसने राशिद खान पर ले गया वो, यानी इसकी सब बैटिंग की कमजोरियां, बॉलिंग की कमजोरियां, हारिस रऊफ जो इतने ज्यादा रन खा रहा है उसकी, और आप जो खुद रन मशीन बने हुए उसकी, सारा ब्लेम इसने राशिद खान पर डाल दिया। एक प्लेयर के चले जाने से क्या इतनी टीम वीक हो जाती है? अभी तो पार्टी शुरू हुई है शाहीन शाह अफरीदी, थोड़ा वेट करो, अपने दिल को थोड़ा सा बड़ा करो। एक प्लेयर के जाने से पूरी टीम खत्म नहीं हो जाती। अपनी परफॉर्मेंस पर बात करो, आपकी बॉलिंग जो कितनी बुरी करवा रहे हो उस पर बात करो। हारिस रऊफ को रेस्ट दो, आप उसको बैक कर रहे हो बार बार। रेस्ट देने के बाद कोई भी ऐसा पाकिस्तानी प्लेयर नहीं है, जब जब कोई भी पाकिस्तानी को बाहर बिठाया वो अच्छी परफॉर्मेंस देकर ही कम बैक करता है। लेकिन हमारे यहाँ सिर्फ सिफारशी भर्ती किए हुए हैं, जिस वजह से उन्होंने को बाहर नहीं बिठाएंगे हम लोग। देखिए, शाहीन शाह अफरीदी का ये पर्सनल स्टेटमेंट भी इसको कह सकते हैं आप, लेकिन अब इसको पर्सनल नहीं ले सकते। अब वो पाकिस्तानी टीम का कैप्टन है और 2024 में अभी कुछ महीने बाद वर्ल्ड कप आने वाला है। जब ऐसा माइंड लेकर वर्ल्ड कप में जाएंगे तो इससे भी बुरी परफॉर्मेंस होगी। हमें ऐसा कैप्टन बिल्कुल भी नहीं चाहिए, हमें ऐसा कैप्टन चाहिए जो दिलेर हो। What about this young blood? Just remember the name Khawaja Nafay. He came from Future Star Cricket Academy. मगर जैसे ये बैटिंग कर रहा था आज, जैसे इसका बैटिंग का स्टाइल था, हमें ऐसा फील हो रहा था आने वाले टाइम में फ्यूचर स्टार है ये पाकिस्तान के लिए। Well done young gun. That 362 to Haris Rauf and 1 to Shaheen Shah Afridi. One day he will play for Pakistan, mark my word. What a genius talent Khawaja Nafay is, just amazing.
Young aggression with brilliant knock, he played with temperament, strike of rotation from him, running between the wickets is very good, just a pure class. कल का बच्चा बेस्ट बॉलिंग लाइन के सामने कैसे बैटिंग कर रहा था। आजकल के जितने भी यंग क्रिकेटर आ रहे हैं उनको ऐसा फील होता है कि आज जो रिक्वायरमेंट चल रही है क्रिकेट में हमें वैसा बनना पड़ेगा, लेकिन जो हमारे पुराने बाबे बने बैठे हैं, हारिस रऊफ को देखो, कोई भी इंप्रूवमेंट नहीं लेके आ रहा। एशिया कप में इतनी गंदी परफॉर्मेंस, वर्ल्ड कप में इतनी गंदी परफॉर्मेंस, किस किस की बात करूं मैं। शाहीन शाह अफरीदी को देख लो, ITL league में सिर्फ एक मैच अच्छा खेला, उसके बाद अभी तक इतनी गंदी परफॉर्मेंस चल रही है ऑस्ट्रेलिया में, वर्ल्ड कप में भी। I like Lahore Qalandar team but I don't like this type of bowler. Wow, what a batting, 42 balls 85 good hitting by Haris Rauf, the run machine. Haris Rauf ने जो PSL में बॉलिंग की सब लोग वो भूल गए जो इससे पहले हारिस रऊफ ने अचीव किया। इंटरनेशनल में जो बॉलिंग की सब लोग भूल गए, क्योंकि सिर्फ इसकी एक गलती की वजह से। जब से इसने टेस्ट क्रिकेट से अपना नाम निकाला है, पाकिस्तान खेलने के लिए इसने ना की है पाकिस्तान के लिए, तब से पाकिस्तानी अवाम इसको जूते की नोक पर रख रही है। हर मैच में इसकी इतनी बुरी परफॉर्मेंस है और ऊपर से ये गालियां और खाने लग गया। अब ग्राउंड में इसको लोग गालियां दे रहे थे। His time to take retirement, इसको जल्द ही रिटायरमेंट ले लेना चाहिए। थोड़ी बहुत जो इज्जत इसकी बची है वो तो बरकरार रखे, वरना जैसे इसकी परफॉर्मेंस चल रही है, पहले मैच में भी 50-50 होते हुए बच गया, दूसरे मैच में भी 50 होने से बच गया, हर मैच में 50 के करीब ये रन खा रहा है। कहां पर है सर आकिब जावेद साहिब जो बोलते थे लाहौर कलंदर की बेस्ट बॉलिंग लाइन है, लाहौर कलंदर के जो बॉलर्स हैं वो ही पाकिस्तानी टीम में शामिल होने चाहिए। कहां पर गए ये लोग? इन्होंने दो टाइटल क्या जीत लिए, अपने आप को ये पता नहीं क्या समझने शुरू कर दिया था। दूसरों पर अपनी जुबान से बुरे लफ्ज बोल रहे थे दूसरों को और उंगलियां भी उठा रहे थे, दूसरों की कैप्टेंसी रिमूव करने का बोल रहे थे, लेकिन आज ये अपनी परफॉर्मेंस पर कोई बात नहीं कर रहा। कहां पर गलती है कोई नहीं बोल रहा, आकर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस तो करे आके। देखो जी, मैं मानता हूं PSL में दो टाइटल लाहौर कलंदर ने विन किए हैं और बहुत मेहनत भी की है इसके पीछे। शाहीन शाह अफरीदी की कैप्टेंसी में आते ही दो टाइटल अपने नाम कर लिए, लेकिन जो PSL में टाइटल अपने नाम किए हैं वहां पर जो आप खेलते हो PSL में, वहां पर टॉप क्वालिटी के प्लेयर आपको मिलते हैं। कभी भी आपने देखा होगा डेविड वार्नर ने आज तक PSL में नहीं खेला, वो डिकॉक नहीं खेला, मैक्सवेल नहीं खेला, पैट कमिंग्स है वो नहीं खेला। टॉप के प्लेयर्स तो अपने लीग्स में खेल रहे होते हैं या अपनी कौमी टीम में खेल रहे होते हैं। यहाँ पर आकर जो थर्ड क्लास के बॉलर होते हैं या थर्ड क्लास के बैट्समैन, वहां पर ये शेर बन रहे होते हैं, उस बिहाफ पे ये पाकिस्तानी टीम में आ जाते हैं। सुबह का भूला हुआ अगर शाम को वापस आ जाए उसे भूला नहीं कहते। लाहौर कलंदर के भी कुछ ऐसे ही हाल है, अपनी पुरानी परफॉर्मेंस को बरकरार रखते हुए बॉटम में टॉप करते हुए। First match loss in 18 over, feel some confidence.
And now second match loss in last over, feel great confidence, now next match इंशाल्लाह विन। पीसीबी को थोड़ा सोचना चाहिए, जैसे शाहीन शाह अफरीदी की परफॉर्मेंस इस टाइम चल रही है और कैप्टनसी भी, इस पर थोड़ा सवालिया निशान उठ रहे हैं। इसकी परफॉर्मेंस देखनी चाहिए पूरे पीएसएल की और बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहिए इसकी कैप्टनसी पे वर्ल्ड कप में। शाहीन शाह अफरीदी ने 4 ओवर में 38 रन दिए, बहुत एक्सपेंसिव रहे पहले मैच में भी और सेकंड मैच में भी। हारिस रऊफ की तो बात ही ना करो, इसकी तो पहले ही class हो चुकी है, इस बार भी 50 करते करते रह गया ये। ज़मान खान ने अच्छी बॉलिंग करवाई, आद खान ने बॉलिंग तो अच्छी नहीं की लेकिन बैटिंग कमाल के की। सिकंदर रजा, फयाज खान, इन्होंने भी अच्छी बॉलिंग करवाई। शाहीन शाह अफरीदी, आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अभी आप पाकिस्तान टीम के कैप्टन हैं, आप पे बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, आप थोड़ा सीरियस होके खेलो। आप पाकिस्तानी टीम के लिए खेलना चाहते हो, आप वर्ल्ड कप जिताना चाहते हो, मगर पहला एम आपका ये है लाहौर कलंदर के लिए तीसरा टाइटल मैं जितवा लूं। ठीक है, मान लिया आप जितवा सकते हो, लेकिन जो आप हरकतें कर रहे थे मैच के दौरान, बच्चे को आप डरा रहे थे, लेकिन बच्चे ने भी आपका क्या अच्छे से इस्तकबाल किया। जब छक्का मारा आपको और आपकी तरफ देखा तो मजा आ गया। इन दोनों से अच्छी तो दूसरी टीम के बॉलर वो अच्छी बॉल करवा रहे थे। मैं बात कर रहा हूं मोहम्मद आमिर की। मोहम्मद आमिर शाहीन शाह अफरीदी से, हारिस रऊफ से, जो भी करंट बॉलर है पाकिस्तान के पास, उन सबसे अच्छी गेंद करवा रहे हैं मैच के दौरान। दोस्तों आपका क्या ओपिनियन है, लाहौर कलंदर कहां पे गलती कर रही है, बैटिंग में, बॉलिंग में या फिर फील्डिंग में? क्योंकि अगर आपने बैटिंग देखी होगी तो इन्होंने पावर प्ले में 20 डॉट बॉल खेल दी। 6 ओवर होते हैं जिसमें से 3 से ज्यादा ओवर तो उसने डॉट बॉल खेल दी, जहां पर दूसरी टीम ये चाहती है कि मैं 200 प्लस रन बनाऊं, ये ऐसा सोच ही नहीं रहे बिल्कुल भी। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।